कांग्रेस पार्टी के द्वारा दो जुलाई को विधान सबा छेत्र परसवाला के ग्राम सारत में नारी सम्मान योजना का कारेकरम आयो जित किया गया इस दवरान शेक्डो ग्रामीन महिलाओं के फार्म भरे गए और उनसे आगामी चुनाओं में कांग्रेस पार्टी को समर्थन देने के लिए पेक्छा जाहिर की गई कारेक्रम के उपरांद करीब 50 लोगों ने भाजपा की विचारधारा का त्याग करते विए पूर्व विदायक मदुभगत के नेतरतों में कांग्रेस पार्टी की सदस्यता गरहन की और आने वाले चुनाओं में एक एक बूत पर कांग्रेस की जीत सुनसचीत करने का भरोसा जताया कारेक्रम में कांग्रेस नेताओं ने उपस्थीत महिलाओ और ग्रामिनों को वर्तमान भाजपा सरकार की जन विरोधी नीतियों को बताते हुए उसकी नाकामी अंगिनाई साथ में यह भी बताया कि कांग्रेस पार्टी ने महिलाओ के सम्मान में नारी सम्मान योज नालागू करने की घोशना की है कमलनाद की सरकार बनते ही महिलाओ को पंधरा सव रुपे प्रती महा सम्मान निधी और रसोई गयज पास सव रुपे में दी जाएगी इसके अलावा बचे हुए किसानों का रीन भी माप किया जाएगा जो कामरेस की सरकार थी वह किसानों को क्या कहती है, हमारा Ain दाता किसान है किसमे परक किरने कि आ示 extremely야 की जूत बोला नवज़वानों को सिवराचिंग ने जूत बोला, जुनाओं के पहले ó प्रदेस के नौज़वान साथियों, चिंता मत करना, सब को 25-25 लाख रुपे का लोऑ दुँगा और उनकी मार्जिन मनी मामा देगा बताईए एक हास तो भी किसी मामा ने मार्जिन मनी लिया किसी को 25 लाख का लोऑ किसी को नहीं मिला मतलब इनोंने जब जब भी समय आया जूट बोलकर सरकार को बनाया तो पूरे पर्देश और देश का एक बाताऊरण बन गया इनके खिलाब के अब हमको इस सरकार को नहीं लाना है कि फक्र है इस देशवाजियों का मैं तो इस ग्राम के सारत वाजियों न चाहाँóں का मैं भूत लंबे समय से इस गाउं से जुड़ा हूँ, इस गाउं के लोग हमेशा से कांग्रेश बात्ती राश्टना कांग्रेश की विचार तारा के समर तक है और आज उन्होंने पचासों लोगों ने यहां आकर गमचा पहन कर यह साबिद कर दिया कांग्रेश नेता और पूरो विदायक मदुभगत ने नारी सम्मान योजना के इस कारेकरम को शंबोधीत करते विए कांग्रेश की विचार धारा और रिती नीती का भी परिचय कराया उन्होंने कहा कि आज केंद्र में जो नरेंद्र मोधी की सरकार है वह लगातार जन्ता से जूट गोलकर सत्ता में आई है उसी तरह से प्रदेश में शिवराश सिंग चावान की नेतरतवाली सरकार लगातार किसानों, मस्दुरों, यवाओं और वेरोजगारों को परेशान कर सत्ता में बनी हुई है। हम लोग दूसरी पार भी ठगें और तीसरी पार भी ठगने के हम लोग कोशिश कर रहे हैं। और उसी तारतम में सिरासिम चमार जी ने 2003 से किसानों को, महिलाओं को और ग्यूवर जो बिरुज़कार गुब रहे हैं और मजदूरों को परिशान करने का काम किया। मैं जानता हूँ कि ये देश बहुत मुस्किल से बना है, इसकी आजादी बहुत मुस्किल से मिली है और आजाद कराने के लिए किसी एक जादी के वेक्टी ने कभी देश की कुर्वानी नहीं दी। मदू भगत ने धर्म आधारीत राजनिती पर भी जमकर निशाना साधा उन्होंने कहा कि इस देश को आजादी बहुत ही मुष्खिल से मिली है और इस देश को आजात कराने के लिए किसी एक जाती और धर्म के वेक्ति ने सहाधत नहीं लेकिन हमारे देश में दिल्ली से जो सरकार चल रही है उसने हमेशा धर्म की राजनिती को महत्वदिया है धर्म हमारी आस्था का विशय हो सकता है लेकिन राजनिती का आस्था में लोगों का विकास सरोपरी होता है देश को मजबूत बनाने के लिए राजनिती एक पूर गरीब और सर्वहारा वर्ग का ही जुड़ा होता है। पच्यासी परसेंट में पाँच यार और नख्वे परसेंट बंता सजार रुपे की राशी दी। कि अच्छी अच्छी योजनाओं से अच्छी जो चीजें मेरी बिटिया बच्चे लोग जो पढ़ रहे थे जो आगे कॉलेज की तयारी कर रहे थे वो अठारा से लेकर के तेविस तक बंचीत हो गए। आज मुझे कहते हैं बड़ी शर्म आती है कि मेरा सारा युवा नभी खाट को पर तसला फाड़ा लेकर के खड़ा हुआ है और हशाम को आड़ बजे के बाद उसको घर जाने का होस है। इस किसे ने बनाया ये वर्तमान मंत्री कहारा ये वर्तमान मंत्री ने क्या हाल कर दिया। पूरो विदायक ने यहाँ पर भाजपा सरकार की जम कर आलोचना करते हुए कहा कि नारी सम्मान योजना यह भाजपा की नकल नहीं है बलकि भाजपा ने ही कांग्रेशनीत हिमाचल प्रदेश सरकार की घोसनाओ को ध्यान में रखते हुए चुनाओ से पहले हमारी नकल की है उन्होंने इस्थानिय विधायक और राज्यसासन के मंतरी का नाम लिये बगएर इसारो ही इसारो में जम गर निसाना साधा साथ में रेट, सराब, जुवा, सट्टा और अवेद कारियों से इस छेत्र को बरबाज किये जाने और इवाओ के भयूसे से खिलवार करने का भी आरोप लगाया कारेक्रम में मुख्य रूप से छेत्र के पुर्व विधायक मदु भगत, किरनापूर ब्लाग कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष यूशू पतेल, वरिष्ट कांग्रेसी राधेस्याम ठाकरे, लचमन सिंकुर राहे, मंडल अध्यक्ष जीवन लाल लिल्लारे, उपसर पंच न मुझूद रहे